मेरे सभी बड़ों और छोटे भाई बहनों को माता के आध्यात्मिक पावन पर्व की, नूतन वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। माँ आपके जीवन में कभी भी ऐसा दिन ना लेकर आए जब आपको शोक का सामना करना पड़े, दुख का सामना करना पड़े, किसी प्रकार के तनाव का सामना करना पड़े। मैं माता से यही प्रार्थना करूंगा कि आपको कभी भी ऐसे किसी दिन का सामना ना करना पड़े। इसीलिए मैं आज नवरात्र के फोर्थ डे यानी जो चौथा दिन है उसके महत्व के बारे में और वास्तु की दिशा के बारे में बताता हूँ। आज का दिन माता कूष्माण्डा का होता है और घर की वेस्ट नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन, आप यहाँ पर यदि अपना सोने का स्थान बनाते हैं तो आपको डिप्रेशन रहेगा, आपको हमेशा रोने का मन करेगा, आप हमेशा तनाव महसूस करते हैं, आप हमेशा दबा दबा महसूस करते हैं और आपको हमेशा सबसे एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती है कि कोई आए और आप उसके कंधे पे सिर रख करके अपने मन की भावनाओं को आप उनके सामने व्यक्त कर सकें। इसीलिए यदि आप यहाँ से अपना बेड या अपने बैठने का स्थान आप हटा लेते हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। और यहाँ पर यदि आप बिल्कुल स्वच्छता रखते हैं, मेंटेन रखते हैं, तो आपको इस तरह की तकलीफें नहीं आती हैं। आइए हम सभी माता की स्तुति करते हैं, उनका ध्यान करते हैं और हम उनके बच्चे हैं, हमसे जो कुछ भूल चूक हुई हो हम उनकी क्षमा याचना भी करते हैं।
सुरासम्पूर्ण कलशं रुधिराप्लुतमेव च दधाना हस्तपद्माभ्यां कूष्माण्ड शुभदास्तु मे।
आप सभी माता की इस प्रकार से आराधना करें और मैं आपसे आज्ञा लेता हूं। इसी के साथ जय माता दी।